परजस का नाम है Mr. Mac और आज जो है आपको कोशन पेपर जून अटेम्ट दो हजार पाइस इससे पहले मैंने तेन कोशन पेपर अल्रेडी अटेम्ट कर जो है अपलोड कर दियें सॉरी अटेम्ट की बात कर रहा हूं अपलोड कर दियें वो आप चेक कर सकते हो और ये कोशन पेपर अपलोड करने का मेरा में मोटिव यह है पहली चीज आपको इधर उधर भटने की ज़रूरत नहीं है कि आपको कोशन पेपर कहां से मिलना है कहां नहीं मिल रहा है अल्डेडी सारा चीज इस पे अबलेबल है अब प्लस स्टेडी मटेरिल के अल्डेडी मैंने एक्स्प्रीनेशन नोट्स अल्डेडी दे रखे है और अच्छे से मैंने समझा भी रखा है वो बात अलग है कि कुछ चैप्टर्स रह रहे हैं क्या जादा नुमेरिकल कोशन आए या थियोरिटिकल कोशन है उन सभी का जवाब आपको यहां पे मिल जाएगा अगर आप पहला कोशन देखेंगे तो कहरा है अकाउंटिंग डिफाइं डिस्क्राइब दे क्वालिटेटिटिव करेट यह कही ना कही आपका पहली बुक जिसे हम ब्लॉक वन कहते हैं उसमें से आया हुआ कोशन है जो की 10 मार्क्स का है फिर कहारे डिस्टिंग्विश इंडियन अकाउंटिंग स्टेंडर्ड यह भी आपका ब्लॉक वन में से कोशन है चैप्टर आपका एक से लेकी चार तक के पीच में तो कही ना कहीं ब्लॉक वन से आपके 20 नंबर तो यहीं आगए जर्नल सब डिबाइड और स्पेशल जर्नल यह भी आपका जो है जर्नल एंट्री से रिलेटेड है तो यह भी आपको पहले ब्लॉक में मिल जाएगा आप चैक करिएगा तो यह डिब्लॉक का कोशन है तो आप इसे भी नोट कर लीजेए इसका स्क्रीन शॉट ले लीजेए अब उसके बाद कहरा है थर्ड कोशन डिफाइन डिप्रिशेशन डिस्टिंगुश फ्रॉम explain करना है और इनके जो methods है उनको भी describe करना है तो कहीं ना कहीं 2, 6 और 12 last में जो 12 नंबर है वो describe करने के लिए बोल रहा है methods के बारे में question 4 में जो है आपका what is the mean by balance sheet and give the format the vertical presentation of the final account यानि के कहने का मतलब कह रहा है balance sheet क्या है आपका और इसके जो vertically representation है पहले आपका horizontal type का होता था और अब आपको vertically represent करना है तो vertically of financial accounts का आपने format लिखना है उसमें और अगर चाहो तो explain कर सकते हो अगर आप नहीं करना चाहते हो तो आप जो है उसको सिर्फ format भी लिख दोगे तो भी काम चल जाएगा उसके बाद कहरा है find out the cost of goods sold from the following information यानि आपको cogs निकालना है cost of goods sold और cost of goods sold का ऐसे formula होता है opening stock plus purchase plus direct expense minus closing stock एक बार दुबारा मैं बोल रहा हूं what opening stock plus purchase plus direct expense purchase में direct expense plus कर देना minus करना है closing stock तो आपका direct answer निकल क्या जाएगा 6 number free fund क्या आपके question 5 कह रहा है what you mean by joint venture explain the silent feature of joint venture joint venture क्या होता है और इसके silent feature आपने बताने में distinguish between the following joint venture and consignment and joint venture and partnership इन दोनों में आपने distinguish लिखने हैं और दोनों आपके पांच-पांच number यानि पहला भी पांच number का है दूसरा भी पांच number का है तो कही न कहीं आपको जो है पांच points में आपने difference लिखने है 6 question आपका जो है what do you mean by invoice pricing आपको पांच करने है तो आप अपने इन में से कोई भी 5 question check कर सकते हैं तो question 6 का भी आप screenshot ले लिजे और question 7 भी आप देखेंगे what the main object maintain the branch account explain how the branch stock account help the keeping effective control over the branch stock कहीं न कहीं theoretical बहुत जादा question पूछ रहा है यह numerical का chapter है लेकिन कहीं न कहीं इसके theoretical पूछे गया है और यह आपका जो है higher purchase का question है question number 8 अगर आपको higher purchase आता अच्छी बात है नहीं आता है तो don't worry time मिलेगा मैं इसका भी एक दो question आपको करातूँगा उसके बाद question number 9 what do you mean by computerized accounting explain and merit state तो आप चाहो तो इसका screenshot ले लो यह आप screenshot ले सकते हो दो-दो करके आप ले लिजे कोई दिक्कत नहीं है तो एक ही हो जाएगा और दूसरे में आप इस तरीके से ले से ठीक है ओके उसके बाद question number 9 है computerized accounting और यह मेरे ख्याल से यह last question है और इन्हीं 9 में से आपने 5 करने हैं तो आपको मैंने जितने भी आए चौता वाला है एक और इस पे upload कर दूंगा टोटल पांच हो गए इन पांचों को अगर आप कर लेते हो तो यकीन मानों आपके अच्छे marks भी आएंगे और आपको ज्यादा महनत भी करनी नहीं पड़ेगे तो मिलते हैं आपसे next video में और अगर आप नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करने ना भूलें थैंक्यू वेर गांच समय हो बंगी is तो बेंग सब्सक्राइब करने और आपके अच्फटारी हुए आप मे मेगीitis और आपक रजा में आपके तो कि